हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप सभी का मेरे चैनल पर Kiran vlogs and shorts channel पर आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हो और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा फ्रेंड्स, और मुझे सपोर्ट करिएगा। अभी यहाँ पे शाम का समय हो रहा था और दोपहर में तो काफ़ी ज़्यादा गर्मी थी, अभी जो है हवा चल रही है और बहुत अच्छी खासी हवा चल रही है और ऊपर में बादल भी हैं, लेकिन बरसात तो हो नहीं रही है। तो धूप छाँव धूप छाँव इस तरह सा मतलब इस तरह का मौसम किया हुआ है। तो अभी यहाँ पर मैं पीछे के सारे कपड़े उठा लेती हूँ क्योंकि अभी मैं जाऊँगी बच्चों को ट्यूशन छोड़ने के लिए, तो उस बीच में अगर बारिश आ गई तो कपड़े सारे सूखे हुए कपड़े जो हैं वो गीले हो जाएंगे, क्योंकि मौसम उस तरह का हो रखा था। हालांकि बारिश आई नहीं थी। उसके बाद मैं यहाँ पर कमरे पर आ गई हूँ और कमरे में आ गई हूँ और यहाँ पर देखिए बंकू अभी सो रहा है और करिश्मा उधर वाले रूम में टीवी देख रही है, वो सो के उठ चुकी है और ये अभी तक सोया हुआ ही है। और चार बजे इन लोगों का ट्यूशन होता है, तो अभी ये लोग सो रहे थे, तो एक जो है वो टीवी देख रही है और ये अभी तक सोया हुआ है। तो अभी जो है सा मतलब तीन बीस का टाइम हो रहा था, चार बजने में दस पंद्रह मिनट बाकी रहेगा, तब मैं इसको उठाऊंगी। और बुक वगैरह इन लोगों ने सारी चीज़ें जो है पहले ही रेडी करके रखी है, तो उठेंगे मुंह वगैरह धो के बालों में कंघी वगैरह करके फिर मैं दोनों को ट्यूशन छोड़ाऊँगी। तो उससे पहले जो है जितने भी कपड़े मैंने बाहर सूखने के लिए दिए थे ना, सबको मैं ले आई हूँ अंदर और सभी कपड़ों को अच्छे से फोल्ड करके उसको सारे कपड़ों को जगह पर मुझे रख देना है। और इससे क्या होता है ना कि घर हमारा नीट एंड क्लीन दिखता है और सारी चीज़ें जो है टाइम पर हो जाएं, सारी चीज़ें अपनी जगह पर रहें तो हमारा घर काफ़ी ज़्यादा साफ़ सुथरा लगता है। और यहाँ पर देखिए अभी ये जो है मैं काम कर रही थी कमरे में, तो इसकी नींद खुल रही है। और अभी यहाँ पे एक दो कपड़े गीले थे तो ये घर में ही सूख जाएंगे, तो इसको मैं यहीं पे सीढ़ियों पर रख देती हूँ। और बच्चों के जूते वगैरह थे उसको भी मैं धोई थी, तो उसको स्टैंड पर लगा कर रख दूँगी। और ये जो स्कूल यूनिफॉर्म है ना, ये लोग दोपहर में आए हैं और ऐसे ही खोल के ये लोग यहाँ पे फेंक के चले गए हैं, तो इसको भी मैं साइड हटा देती हूँ। और ये दोपहर के कुछ बर्तन हैं, तो दोपहर में खाना वगैरह खाने के बाद मैं नहीं धोई थी बर्तन, सो गई थी दोनों बच्चों को लेके, क्योंकि मैं सोती हूँ तभी बच्चे सोते हैं और मैं ना सोऊं ना तो फिर ये लोग शैतानी करने लगते हैं। और दोपहर में ना सुलाओ ना तो फिर दोनों बच्चे ना रात में आठ बजते बजते ही सोने लगते हैं और ये लोग फिर जो है ना रात का डिनर भी अच्छे से नहीं कर पाते हैं। तो थोड़ी देर जो है, और इतना बड़ा दिन करता है तो थोड़ा देर तो सुला ही देती हूँ मैं दोनों को। तो अभी यहाँ पर जो है दोपहर में जितना भी बर्तन मेरा यूज़ हुआ है खाना बनाने से लेकर खाने तक में, तो सभी बर्तनों को मुझे धोना है। तो सभी को जितना भी बचा खुचा खाना था ना उसको मैं दूसरे बर्तन में पलट के रख दूँगी, दाल वगैरह फ्रिज में भर दूँगी, क्योंकि गर्मी है तो ख़राब हो सकती है, तो इसीलिए।
और चावल नहीं भरूँगी फ्रिज में, चावल अगर देखूँगी चावल अगर ख़राब होने लगे, नहीं होता है चावल ख़राब, और पानी डाल के रख दूँगी मैं, तो पानी में भीजा हुआ भात हम लोग खा लेंगे रात में, मैं खा लूँगी, बच्चे तो नहीं खाते हैं, तो वे लोग रोटी खाते हैं। तो अभी यहाँ पर देखिए चूल्हा वगैरह जो भी था गैस का और ऊपर किचन का जो काउंटर टॉप है उसको भी अच्छे से पोंछ दूँगी, क्योंकि दाल वगैरह में छौंका लगाते समय ना गिर जाती है वो चीज़ें। और बहुत सिंपल सा आज मैंने दोपहर में खाना बनाया था, दाल भात और चोखा, तो मेरे shorts में आप लोगों ने देखा ही होगा। तो बहुत सिंपल सा था। और यहाँ पर देखिए ये डाइनिंग टेबल की भी मैं सफाई कर देती हूँ। बच्चों ने यहाँ पर खाना खाया था तो मैं तो नीचे ही बैठ के खा लेती हूँ, बच्चे जो है ऊपर बैठ के खाते हैं, तो मैं और मेरे हस्बैंड ज़्यादातर नीचे ही बैठ कर खाते हैं। तो यहीं पे अब यहाँ मैंने पोंछ दिया है और अभी जो है मैं झाड़ू लगाऊंगी किचन से लेकर पूरे घर में, क्योंकि दो बार बहुत अच्छे से मैं झाड़ू लगाती हूँ, एक बार सुबह के टाइम में और एक बार इस टाइम में दोपहर के बाद। तो अभी मैं लगाऊंगी तो किचन से स्टार्ट करती हूँ, क्योंकि किचन में सबसे ज़्यादा इस टाइम में धूल मिट्टी रहती है, जैसे कि सब्जियों के छिलके वगैरह, लहसुन के छिलके वगैरह, इसी तरह से मतलब आ, खाना बनाने से रिलेटेड जितने भी कचरा होता है वो सब। तो अभी यहाँ पर मैं लगा दी हूँ किचन में झाड़ू और हॉल में भी लगा दूँगी, क्योंकि यहाँ टेबल के नीचे जूठा वगैरह गिर जाता है। तो यहाँ पर भी मैं, हालांकि खाना खाने के बाद ना मैं नीचे पोंछ देती हूँ जहाँ पर मैं खाती हूँ बैठ के। तो अभी जो है फ़िलहाल झाड़ू मैं लगा रही हूँ और यहाँ पूरा जो हॉल है उसमें भी मैं झाड़ू लगा दूँगी। और रूम, ये वाला जो रूम है ना, इसमें बच्चे आज गए नहीं थे टीवी देखने वगैरह के लिए, तो ये रूम बिल्कुल भी गंदा नहीं हुआ है। स्कूल से वे लोग आए हैं, उसके बाद नहाए धोए, खाना वगैरह खाएँ और फिर थोड़ा देर होमवर्क किया और वो दोनों बच्चों को मैंने सुला दिया है, क्योंकि छोटे बच्चे हैं, थकान हो जाती है दिन भर, तो थोड़ी देर के लिए मैं उसको सुला देती हूँ। उसके बाद पूरे घर में झाड़ू लगा दूँगी और सारा कचरा जो है बाहर निकाल के मैं रख दूँगी और वो कचरा से फिर अगले दिन सुबह फेंकाएगा। तो अभी यहाँ पे मैं दोनों बच्चों के बाल वगैरह बांध देती हूँ और अभी इन लोगों का ट्यूशन का टाइम भी हो रहा था और गर्मी काफ़ी ज़्यादा हो रही थी। बाहर में हवा लग रही है लेकिन अंदर में गर्मी है घर के अंदर, क्योंकि खिड़कियों में मेरे जाले लगे हुए हैं ना, तो इस वजह से हवा अच्छे से आ नहीं पाती है। तो फिर अभी जो है घर में गर्मी लगती है लेकिन बाहर बहुत अच्छी खासी हवा चल रही थी। तो दोनों बच्चों को मैं बाल वगैरह कंघी कर देती हूँ, थोड़ा सा तेल वगैरह मैं लगा देती हूँ, क्योंकि स्कूल से नहा आने के बाद नहाए ना तो वे लोग नए तेल वगैरह लगाए थे, तो अभी मैं कर देती हूँ। तो अभी मैं छोड़ दूँगी बच्चों को ट्यूशन, तो बच्चे चले जाएंगे ट्यूशन। और अभी यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैं आप सभी से डायरेक्ट मिल रही हूँ। अभी रात का टाइम हो रहा है और अभी बजे थे मतलब शाम के साढ़े सात और मैं खाना बनाने लग गई हूँ। और आज मैं बना रही हूँ आलू और परवल की सब्ज़ी। हालांकि मैं परवल की सब्ज़ी जब भी बनाती हूँ ना तो आलू को बॉईल करके बनाती हूँ, लेकिन आज मैंने बॉईल नहीं किया है, ऐसे ही मैं बना रही हूँ। तो कट करके मैं सब्ज़ी रख ली हूँ, कढ़ाई चढ़ा दी हूँ, कढ़ाई हो रही है गरम, तब तक मैं अपना आटा वगैरह निकाल लेती हूँ और नमक वगैरह डाल के रख लेती हूँ। और यहाँ पर सरसों के तेल में मैं सब्ज़ी बना रही हूँ तो सिंपल सी सब्ज़ी है। तो यहाँ पर देखिए जीरा और तेज़पत्ता और प्याज का मैंने यहाँ पे तड़का लगाया है और उसके बाद जो है सभी चीज़ों को भून के उसके बाद आलू और कटा हुआ परवल मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको भी अच्छे से फ्राई करना है, इसमें नमक डाल के। तो इसको थोड़ा सा भूनने में टाइम लगेगा क्योंकि बॉयल आलू नहीं है और परवल को भी मैंने पहले नहीं भूजा है। तो फिर अभी इसमें टमाटर और पिसा हुआ मसाला मैंने डाल दिया है और इसको अभी जो है मसालों के साथ फिर से मुझे इसको अभी पकाना है। तो मसाले पक गए थे तो फिर इसमें ग्रेवी के लिए मैं पानी डाल दूँगी, हल्का सा ग्रेवी बनाऊँगी, रोटी के साथ अच्छी लगती है खाने में। और यहाँ पर मैं फटाफट से गर्मा गर्म रोटियाँ सेक लेती हूँ और बच्चों को भी मैं दे दूँगी खाने के लिए। और फिर वे लोग होमवर्क तो कर चुके हैं और टीवी देख रहे हैं अभी। तो अगर उनका मन होगा तो वे टीवी देखेंगे, नहीं तो सो जाएँगे। तो अभी जल्दी खाना बना के दे देती हूँ ना तो यही एक मतलब आराम होता है कि बच्चे खा के सोते हैं और बच्चे खा के सोते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। उसके बाद कुछ बर्तन थे शाम के, बच्चों ने नाश्ता वगैरह किया था, हम लोगों ने भी नाश्ता वगैरह किया था तो वो रखा हुआ था तो उसको मैं धो दूँगी अभी। तो फिर सुबह ना ढेर पड़ जाता है बर्तन का और अभी धो के रख दूँगी तो बर्तन बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो बर्तनों को धोने के बाद यहाँ पर मेरी सब्ज़ी जो है वो मैं चेक कर रही थी तो सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी है। इसको थोड़ा सा मैं मैश कर देती हूँ क्योंकि अच्छा लगेगा रोटी के साथ खाने में। और उसके बाद यहाँ पर देखिए मेरी सब्ज़ी बनकर रेडी है। बच्चे देख रहे हैं टीवी और यहाँ पर देखिए सब्ज़ी कितनी अच्छी लग रही है बनने में और खाने में भी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगी थी। तो यहाँ पर सब्ज़ी बनकर रेडी हो गई है। बच्चे देख रहे हैं यहाँ पर टीवी और पूरा रूम का इन लोगों ने ना सत्यानाश करके रख दिया है। तो इसको भी सुबह मैं सेट करूँगी। तो इस वीडियो को मैं एंड करती हूँ। Thank you, bye bye.